तो दोस्तों आज हम लोग फिर से पढ़ने वाले हैं class-10 का साइंस का पहला चैप्टर जो जिसका नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था अम्ल क्षार और रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण और रासायनिक अभिक्रिया, ये सब हम लोगों ने पहले पढ़ चुका है। तो आज आज का जो पढ़ने वाले हैं वो है भौतिक अवस्थाओं के संकेत, यानी भौतिक अवस्था जो है उसका क्या-क्या संकेत होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं भौतिक अवस्थाओं के संकेत, इसका इंग्लिश है साइन ऑफ फिजिकल स्टेट। तो पहला है ठोस अवस्था। ठोस अवस्था को साइन में क्या लिखते हैं, यानी सिंबल में क्या लिखते हैं, तो एस से इसे डिनोट करते हैं, यानी एस सॉलिड होता है। और द्रव अवस्था, द्रव अवस्था को एल से डिनोट करते हैं, यानी लिक्विड। उसके बाद गैसीय अवस्था, गैसीय अवस्था को जी से डिनोट करते हैं। और उसके बाद एक है विलयन की अवस्था, जिसे एक्वस कहते हैं, इसे ए क्यू से डिनोट करते हैं। तो अब आगे देखते हैं, आगे है, आगे क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन है वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। तो मैग्नीशियम सब हम पढ़ा चुके हैं कि मैग्नीशियम का परमाणु एटॉमिक नंबर होता है बारह। तो ये क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है टेंथ के एग्जाम में, तो इसका सिंपली आंसर होगा, ये देख सकते हैं, धातु को वायु में खुला छोड़ देने पर उन पर उसके ऑक्साइड की परत बैठ जाती है। इन परतों को हटा देने पर अभिक्रिया आसानी से होती है, इसलिए वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है। यानी जब आप देखते होंगे कि कोई भी ये आयरन का रड उड या छड़ वगैरह आप खुली हवा में छोड़ देते हैं तो उसमें नमी के कारण उस पर एक परत जम जाती है, जिसे हम लोग जंग के नाम से भी जानते हैं। उसी तरह से इसमें भी मैग्नीशियम रिबन पे भी धूल गर्दा सब बैठ जाता है, जिसे उसे साफ किया जाता है। तो अब अगला देखते हैं, अगला क्या है। अगला है रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार। तो कौन-कौन सा प्रकार है इसका रासायनिक अभिक्रिया का। तो पहला है संयोजन अभिक्रिया, यानी कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो इसका जिस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद बनाते हैं, यानी दो से दो से अधिक अभिकारक मिलता है, उसके बाद एक पदार्थ का निर्माण करता है, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे आप यहाँ पे उदाहरण देख सकते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ और एच टू ओ यानी जल। बाद ये क्या कहता है, बना क्या, कैल्शियम ओ एच का whole two, C A O H का होल टू, यानी ये बुझा चूना बन गया। पहले था कली चूना और जल जब हम मिलाए दोनों को, जब कम्बिनेशन, कम्बिनेशन के यानी एक साथ मिलाए तो वो उत्पाद क्या दिया, तो बुझा चूना वो ने दिया। तो अब अगला देखते हैं, अगला है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया इसको इंग्लिश में एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं, यानी जिस अभिक्रिया में उत्पाद के साथ साथ ऊष्मा भी निकल निकलती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। यानी ऐसा रिएक्शन जिसमें अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो उसके साथ साथ हीट निकलता है, यानी गर्मी निकलता है, तो उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे अगर कैल्शियम और ऑक्सीजन को जब उदाहरण देख सकते हैं, जब कार्बन और ऑक्सीजन को जब मिलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करता है और साथ में ये हीट भी देता है, यानी उष्मा भी देता है। ये देख सकते हैं उष्मा ये रिलीज कर रहा है। इसी तरह कैल्शियम ऑक्साइड को जब जल में मिलाते हैं तो कैल्शियम सी ए ओ एच का होल टू और ये उष्मा भी रिलीज करता है। तो अब आगे देखते हैं, आगे क्वेश्चन है श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है कैसे? तो भोजन के रूप में हम लोग कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो हम लोग चावल खाते हैं, रोटी खाते हैं, इसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। तो कार्बोहाइड्रेट के पाचन के से ग्लूकोज प्राप्त होता है, यानी कार्बोहाइड्रेट जब हम खाते हैं तो उससे ग्लूकोज का निर्माण होता है, वो हमारे शरीर को एनर्जी देता है। ये ग्लूकोज हमारे शरीर की कोशिकाओं हमारे शरीर की कोशिकाओं में उपस्थित ऑक्सीजन जैसे अभिक्रिया करके हमें ऊर्जा प्रदान करता है, इसीलिए इसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं C six H twelve O six ये ग्लूकोज का ग्लूकोज का सूत्र है और six O two six C O two six H two O plus ऊर्जा, ये ऊर्जा देता है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ है वियोजन या अपघटन, इसे अपघटन भी कहते हैं और इसका इंग्लिश नाम हो गया डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो जिस अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक टूटकर अपेक्षाकृत छोटे-छोटे उत्पाद बनाते हैं उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। यानी इस अभिक्रिया में एक उत्पाद जो रहता है वो टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्माण करता है, इसे वियोजन, वियोजन यानी तोड़ना, डिकम्पोज करना। तो ये हो गया, इसे खंडन भी कर सकते हैं। तो ये वियोजन अभिक्रिया हुआ। उदाहरण जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, उदाहरण है ferrous sulphate F E S O four seven H two O को गर्म करने पर पहले उसका रंग बदल जाता है और फिर फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड बनता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं F E S O four जब इसमें हीट किए इसको तो F E two O three बना, उसके बाद एस ओ टू बना और उसके बाद एस ओ थ्री बना, यानी क्या बना, फेरिक ऑक्साइड बना, उसके बाद सल्फर डाइऑक्साइड बना और सल्फर ट्राइऑक्साइड का निर्माण हुआ। उसी तरह आप दूसरा एग्जांपल देख सकते हैं, चूना पत्थर को गर्म करने पर चूना एवं कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनता है। तो जब भी हम कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करते हैं, उष्मा देते हैं, तो कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है। तो तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये, ये समझ में आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आपको आपकी पढ़ाई से रिलेटेड इसी तरह के कंटेंट आपको मिलती रहे।